नमस्ते आदाब सस्त्रियकाल मैं हूँ पूनम और आप देख रहे हैं हाउसफुल किचेन तो दोस्तों एक मज़ेदार सी रेसिपी लेकर मैं फिर से हाजिर हूँ अभी वीडियो थुरी लेट आरिए दोस्तों माफ किज़ेगा क्योंकि घर में पेंटिंग काम चल रहा है तो बहुत ही जल्दी बन के तयार हो जाती है और बहुत कम तेल मसाले में और इसे धूप भी ज VolksPL बन के जरूरत नहीं है बस एक दिन में ही यह अचार बन के तयार हो जाता है और जैसे ही आप यह कुचा तयार करोगे वैसे ही खाना सुरू कर सकते हो एक दिन भी वेट करने की जरूरत नहीं है फटा-फट यह अचार बना और फटा-फट खाना सुरू तो बहुत tasty और easy recipe है आप लोग ज़रूर या फिर सत्तु वाली लिट्टी जो बनती है तो उसमें खट्टा के लिए ये कुच्छा डाल सकते है तो देखिए दो केजी में है आम ली हूँ और आम थोड़ा टाइट होने चाहिए तो देखिए आम को अच्छे से दो लिए है और इसका जो उपर का डंटी है बुंडी उस कद्दू कस्ते समय ध्यान रखिएगा हाथ ना कटे और देखिए यहां जो यह गुठली है इसमें थोड़ा थोड़ा आम लगा हुआ है तो आम के स्लाइस के साथ इसका खट्टा मिठा अचार बना सकते हैं तो किसी और वीडियो में मैं यह आम का गुठली का रेसिपी बत लगता है तो आप लोग इसे जरूर बनेएगा तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं अपना कुच्चा के बनाने के प्रोसेस में तो यहां 100 ग्रा मिर्ची लिए हैं इसके डंटी को तोड़के दोग के पोश लिए हैं और बीच से चीरा लगा के अभी नहीं भी इसी में डाल बहुत जूसी बनता है तो आप इसे एक बड़े बरतन में ट्रांसफर कर लेते हैं ताकि मसाला मिलाने में आसानी हो तो इसे अब रख देते हैं और चलिए अब इनके मसाला तैयार कर लेते हैं तो कुछ सुखी मिर्ची को ड्राइ रोस्ट करेंगे तो यहां पर सुखी मिर जीरा और एक चम्मच सौफ को ले लेंगे सबको भी रोस्ट कर लेंगे तो पहले धनिया और जीरा डाले हैं इन्हें सुखा चला रहे हैं बस एक मिनट रोस्ट करेंगे ताकि बहुत अच्छे से पिस जाए और बहुत अच्छी खुश्बू आने लगे ज्यादा रोस्ट क अब इसे तरीके से भी मिक्सी में पिस लेंगे तो कुच्चा में अच्छा फ्लेवर आहाएं तो एक सब मिला लेते हैं तो पर दो चमबच नमक टालेंगे और यहां दो चमबच हल्दी पर लेंगे, इन सब को डालकि अच्छे समिलाएंगे, अब यहां पर जो मिर्ची पीसे थे उसे डालेंगे, तो कुच्छा थुरा तीखा यह अच्छा लगता है, चट पटा अचाड़ हो, कुच्छा हो, तीखा चट पटा अच्छा लगता है तो मिर्ची डालिएगा ज्यादा ही अब यहां जो धनिया जीरा सौफ था इसे भी डालेंगे तो लगबक चार चमची से डाल रहे हैं फिर जदी जरुवत पड़ेगा तो डालेंगे तो डालके अब तेल डालेंगे तो थोड़ी मिर्ची कम लग रह हैं अब ही इसे खुश्मा बहुत अच्छी आईगी और अचार में डालने से फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है तो अब यहां सरसो का तेल डालेंगे तो σरसो का तेल वह तो डूम पकर तो दोडायों तो देखिए इसी तरीके से डाल आकर मिलाईएगा तो बहुत जल्दी ये अचार बनके तयार हो जाती है बस आज के आज धूप लगा और आज से ही खाना चालू अभी भी इसे चक सकते हैं बहुत टेश्टी अभी से ही लगने लगेगी और जब इन्हें स्टोर करना है तो साल भर रखने के लिए थुरा धूप दिखाना जरूरी है इसलि ये एक दिन की धूप में कुच्चा बिलकुल परफिक बनके तयार हो जाएगा तो देखिए अब थोड़ा सा चक लेते हैं कि प्रपर नमक मिर्ची पड़ा है की नहीं तो थोड़ी सी लेके चकेंगे तो बहुत चटपटी तो बनी है लेकिन थोड़ी सी मिर्ची और डाल है ताकि थोड़ा तीखा और आ जाए और चटपटा हो जाए तो दो चम्मच यह मिर्ची और डाल देते हैं अब यहां थोड़ा तेल भी डाल देते है ताकि पकने पर यह तेल अच्छे से दिखे उपर-उपर थोड़ा सा तेल जार में जब पैक करेंगे ना ये कुच आ उ तो यह कुछा बनाने का यही फायदा है बहुत कम मेहनत बहुत कम तेल मसाला और बहुत अच्छा स्वाद तो आप जरूर बनाईएगा बहुत टेस्टी बनता है तो अब इन्हें धूप में रखतेंगे तो एक जाली से उपर से कवर कर देंगे अगर जाली ना हो तो सूती अपड़ा से उपर से ढख दें और नीचे एक बांग दें रसी से ताकि कुछ धूल करना जाए अंदर तो अब इन्हें एक दिन धूप में रखेंगे तो देखिए एक दिन के धूप के बाद यह कुछा बिलकुल तयार है बहुत ही अच्छा से पक गया है और देखिए मिर बहुत ही टेश्टी बनती है और रोटी पराठा पूरी किसी भी चीच के स्वात को यह दस गुना बढ़ा देगा बहुत ही फ्लेवर फुल होता है तो आप लोग जरूर बनाएगा और इसे स्टोर करने के लिए कांच के मर्तबान में रखेंगे तो यह जो जार है कांच का इन्हें अच्छे से दो के सुखा लिजेगा ताकि इसमें कुछ भी नमी न रहे और एक देखिए यहां पे तेल गरम किये हैं तो गुनगुना तेल को ठंडा कर लिए अब इसे जार में पूरे अच्छे सा फैला देंगे देखिए इसी तरीके से आब इसके ऊपर हम अपना कुछा डालेंगे तो साल से दो साल तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं इसमें कुछ भी नहीं होगा बिल्कुल भी खराब नहीं होता है और टेस्ट बिल्कुल ही इसी तरीके का रहेगा जैसा आज है वैसे दो साल के बाद भी बहुत ही फ्लेवर फुल यह रहता है तो जभी आम का सीजन है जरूर बनाईए और बताईएगा आपका कुछा कैसा बना तो इस तो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक किजेगा चैनल को सब्सक्राइब किजेगा और कॉमेंट करके बताईएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी फैमली फ्रेंड के साथ शेयर भी किजेगा और पूरी पराठा चावल किसी भी चेश के साथ खाएए स्वात दस होना बढ़ जाएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बाबाई